हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सब्सक्राइब हालो हाई क्या है? क्या हो तुम लोग? भाल सब हम मुसीबत में फसक है देखे ना इन्हें चोट भी लग गई हमारी मदद कर दीज़ प्लीज अरे लेकिन तुम लोग हो कौन? एक्चली वख्त के मारे अर शादी में जा रहे थे कि गाड़ी हरा होगे और उपर से चोट भी लगे मुझे क्या मदद कर सकता हूँ? एक फोन करना था मेरे मुपाइल के बैटरी चलीगे सुपे जल्दी में चार्ज नहीं कर रहा है ना इसले एक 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 फोन प्लीज भाई साब बट्टी बांदेजे तो हाँ हाँ बैठिये सब भी लेगा बैठिये ओके थैंक यह यह आपके पात पात पेन खेलर है क्या बहुत पेन हो रहा है हाँ हाँ वो भी मिलेगा लीजे पहले आप पानी पीजे मैं अपना मोबाइल और फर्स्ट एड़ बॉक्स लेका राता हूँ ठीक है यह यह सभी टाइम होगा है अरे यह यह बंदू क्यों? तुम लोग भी बड़े बेवकुफ हो मदद मांगना है वो भी हमारे पास कौन हो तुम लोग? लुटे रे या तो फिर यू कहलो कि खूनी दो खून तो हम कर चुके हैं और अब दो और करेंगे वो भी तुमारा ने ने सर प्लीज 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 यह चुक्चाप गयने निकाल सारे गयने निकाल तुम तुम बहुत गलत करे हूँ है कौन हो तुम लोग? C.I.D. भाल! C.I.D. के सामने से भागना इतना असान ने वो भी दो दो खुम करके माफ कर दीजे साहब हमें साहब प्लीस साहब माफ कर दीजे माफी के लाएक तुमने काम ही नहीं किया यह तुमें माफ कर दिया जाए तुम तीनों के खिलाफ बहुत सरे सबूत है हमारे बास लक्षिता और इंदरानी का खूण किया तुम लोगोंने चलो, टाइम पूरा होगा तुमारा निकलो बीज़ो गुड जोब जैसे के आप देख रहे हैं हम फिलाल C.I.D. बूरों में है वहाँ से लाई रिपोर्टिंग कर रहे हैं पहले की तरह इस बार भी CID ओफिसर और खतरनाक लैंड माफिया जी हाँ लेडी डॉन लक्षिता और इंदरानी के खुनियों को पकड़ लिया है उन तीनों खुनियों का नाम है विशाल, शौनक और राहुल मगर आप लोगों ने इन तीनों को इतनी जल्दी पकड़ा कैसे कभी-कभी सुबूत और फोरेंसिक की जाच जब सही दिशा में हो तो खुनियों को पकड़ने में ज्यादा देर नहीं लगती सर ये तो बहुत हाई प्रोफाइल केस है इसमें दो-दो माफिया डॉंस का मडर हुआ है क्या आपको किसी प्रकार का प्रेशर फ्रीज करना पड़ा? हाँ, कभी-कभी प्रेशर तो होता ही है मगर हमने सुबूत भी ऐसे ही कट्टे कि है कि उन्हें हम फासी तक पहुँचा ही देंगे और अफले हफते हम अपनी चार्जशीट फाइल करेंगे और उसके बाद ही कोट की कारवाई शुरू होगी इक है, तेंक यू बरी मुँच, अब जा सकते क्या हुआ अद्या, चुप कियों, क्या पुरिशानी है सर पताने क्यों मेरा दिल नहीं मानता के ये तीनों खुनी है क्या? क्यों? सर फ्रेंसिप रिपोर्ट और क्राइम सीन के इंवेस्टिगेशन से तो यही साबित हुआ है के खुन उन तीनों नहीं किया है सबसे बड़े बात तो यह है, सर कि उन तीनों ने अपना गुना कबल कर लिया क्यों उन्होंने खुन किये? तया, सर आपको कहीं ऐसा तो नहीं लगता ना कि हमने कहीं इंवेस्टिगेशन में गल्ती किया या फिर कुछ नजर अंदास किया हूँ नहीं वैसे तो हमारे इस डबल मर्डर के टहकीकात सही दिशा में जा रही है हमेशा की तरह सर इस बार भी हमने सारे सबूती कर लिए पर पता नहीं क्यों मुझे कुछ सही नहीं लग रहा से जो दिख रहा है शायद वो है नहीं और जो है वो दिखने रहा असान के बोल कि शादी कर रहा है क्यों जा रहा है क्या रहा है कुछ के आ रहा है हाँ? अरो गॉपसाब आके बाप कहा है? सालों के साथ छुट्टी पर जा रहे हैं और वापस कब लोटेंगे, कुछ नहीं बता क्या? छुट्टी पर जा रहे है? तो छुट्टी ले के से सकता है? अभी यार, इस पर इतना है पर हो नहीं क्या सरू है? मैं छुट्टी पर जा रहा हूं क्योंकि मेरी तवय ठीक नहीं है और मैं अपने घर जा रहा हूं छुट्टियां लेकर के किसी दूसरी दुनिया में नहीं जा रहा हूं सिर मैं इनकी परसनल नर्स हूं, मेरा नाम मॉनिका है अच्छली इनकी ECG रिपोर्ट्स बहुत खराब आई है इसलिए डॉक्टर ने इन्हें कम्प्लीट रेस्ट करने के लिए बोला है पागर हो गया तुँ बता त्यूने पहले तुने क्या बता था? मुझे अब खुद पता चला है तो मैं तुम्हें पहले क्या बताता है लेकिन सालों के साफ तब तक फॉरेंसिक डिपार्ट्मेंट की जिम्मेदारी कौन समालेगा प्रेडी यह मुझे नहीं पता है पॉस, किसी दूसरे फॉरेंसिक एक्सपर्ट को बला ला ला मैं, मैं कुछ दिन के लिए आराम करना चाहता हूँ मुझे अब कुछ नहीं हो सकता है और मुझे नहीं मादू मैं कम वापस लटूँगा थैक्यो अच्छा हूँ आप लोग आगा है बात क्या है तारिका मुझे तुमसे जो बात क्यानी है पथा नहीं उसका रियाक्शन क्या होगा लेकिन बात क्याना जरूरी है सालूं के सर का बरता और उनके काम करने का धंग कुछ दिनों से बहुत बहुत अजीव हो गया है क्या मतलब है तुमारा बहुत बहुत प्लीज मुझे गलत मत समझे सालों के स Ар activism Rs. 1 मैंने इतनी साल उनके साथ काम किया और किना कुछ सीख य। उनके बास से लेकिन लेकिन इसकी फ़रंसिक जाच उन्हो ने ठीक से नहीं कितनी सारी बातों को उन्होंने अंदेखा किया है कितनी सारी चीजों का तो अभी तक उन्होंने ढंक से टेस्ट भी नहीं किया तारीका, तुम समझ रही हो, तुम जो कह रही हो, उसका क्या मतलब हो सकता है तारीका सोला साल से साणु के साथ हमारे साथ काम कर रहे है वो C.I.D. को गुम्राः क्यों करेंगा अगर तुम्हारा शाथ गलत निकला तो अगर आप लगों ने मुझे गलत साबेत किया तो सबसे जादा खुशी मुझे ही हो, तुम्हे ही गोड़ी दॉक्टर तारीका की बातें अभी भी दिमांग में कुम रही है अज तक कभी सालूंगे साफके लिए उसने कुछी नहीं कहा है लेकिन आज ही है समझ में नहीं पल्राया है, अब हमें क्या करना चाहिक? कभी लगता है कि दॉक्टर सालूंगे इसा करी नहीं सकते है कभी लगता है कि मैरा शक तही था कहीं न कहीं इस केस में हमसे कुछ गल्ती हो रही है एक्सपीरियंस आद्मी है सालूंके साहब लेकिन फिर क्या करें एसीप साब को बोलना है नहीं अब जीर बले एसीप साब दॉक्टर सालूंके से जगडते हो पर वो कभी नहीं मानेंगे कि ये फॉरेंसिक रिपोर्ट डॉक्टर साब ने ठीक नहीं बनवाई है ये वाग तो है ये क्या है मैं देखनो चॉक्लेट प्लिपर जिसा लगता है चॉक्लेट प्लिपर ने प्यार से फोल्ड करके किसी ने वाइपर पी क्यो रखा कुछ लिखा हुआ है इसमें कुई कोई मेसेज सुनी वो सकता है पर क्या है पढ़ने में आ नहीं रहता अचल कर देख क्या रहता इन विज़ीव लेंग से लिखा गया था अच्छिता और इंदरानी की काम वाली सपुबाई नहीं नाम लिया था लग्षिता मेडम और इंदरानी मेडम दज सब्टेंबर को रेड सेंटर होटल में जाने वाले थे होटल जल पर इंदरानी का घारानी का तृटल अच्छिता और इंदरानी का एंदरानी का ख़ूल आए के कमरा नंबरी का इस डेबल मुडर के से कुछ सम्वंन तो नहीं है वो सकते है देया इसका पता लगाना पड़ेगा अटली मैनेजर कॉन है? सर वो रहे क्या सर? 10 सेप्टेम्बर को कमरा नंबर 111 में कॉन थेरावद है? कोई नहीं महां कोई कैस्ट नहीं हुआ है तेग छूट मत बोल समझा मैं जूट दिल हुब भूल रहाँ वो तो हमारा स्टाफ रम है स्टाफ रम जी वो हमारे असिस्टेंट मैनेजर अंगत को धिया घया अंगत असिसंट मानें जया है ज़िव्य संट पुंद्ला सर वो तो भी हां नहीं इनकी डीटेल्स तो होंगे आपके पास यह सर यह अंगत इस पर कहा होगा अब कुछ मालूम है नहीं सर, अंगत सर अचानक कहीं चले गया है अचानक कहीं चले गया हाँ सर दस्तारी को शाम को साड़े छे से साथ के बीच वो रूम के चावी रेकर बहार निकला और आते ही बोला कि उसे मुंबे से बहार जाना है उसे कुछ दिनों के लिए चुट्टी चाहिए और कहां गया यह बता के ने गया नहीं सर, इंफेक्ट वो अपना समाल लेंट अपने रूम में भी निया है और उस दिन से उनका कमरा खोला भी नहीं गया है तो आप खोलिये हमें कमरा नंबर 111 के तलाश ले होगी है पुरी राहूल, विशालो, शौनक इन तीनों के खिलाब चार्ट शीट फाइल करने से पहले सब कुछ अच्छी तरह से दुबारा चेक करो पुरिंसिक रिपोर्ट्स, गवाओं के बयान और फिर उन तीनों की स्टेटमेंट भी जिसमें उन्होंने कुबूल किया कि ये खून, उन्होंने किये हाँ सर्वाँ, मैंने सारे पेपर से खटे कर लिये द्याका सुरूब सर्वाँ, द्याका फोना था थोड़ा लेट आ रहा है कह रहा था कुछ जरूरी काम ने उप्टाने उसे अब इस देख बात समझ में ने आ रही है अज इतने सालों से हम लोग एक साथ काम करें लेकिन किसी भी इंवर्सिकेशन में दोराई नहीं हुरे अगर इसी केस में पर्टिकुरर्ली इसी केस में बताने क्यूं दया को यकीन क्यूं नहीं हो रहा है ऐसे उसे लग रहा है कि तैकिकात में कुछ कमी रह गई है क्यों ऐसे लग रहा है सब कुछ तो ठीक ताक है सब कुछ ठीक ठाख है समझ भी नहीं आ रहा है क्यों सारे ठोच सबुते उनके खिलार ठोच सबुते उनके खिलार सर लक्षिता को माथे पे गोली मारी गई है और इंदरानी को गले पे और दोनों के शरीर पे कोई चोट यां खरोच के निशान नहीं है उतलब मौत से पहले हात अपाई नहीं हुए जब इन दोनों की मौत होई तुम कहा थे साब आगे नाके पर पान की दुकाने में वही पान कहने गया था साब सब बेरी गलती है साब मैं जब वापस लोटा तो देखा वो तीनों खुनी भाग रहे थे साब तुमने खौनियों को बागते वह देखा है ता साब लक्षिता मेडम और इंद्रानी मेडम के दुश्मन ते साब उनके हाथ में बंदूग भी थी साब कौन है दुश्मन उनका सर वो विशाल, शौनक और राहुल विशाल, शौनक राहुल ये तीनों तो वही है ना जिनके घर आतिया लेते तुमारी मेडम ने ठीक कहा सर आप में मैंने तो कई बार इंद्रानी मेडम और लक्षिता मेडम को कहा था कि प्लीज आप अपना पर्सनल बोडिगाड रख लिजी लेकिन नहीं सर अब प्रॉपर्टी के काम में दुश्मन ही तो होगी सर हम यहां अगर में कोई और बीता इनके साब है यही साब फाहु नोए अक्यली टी साब इनक माम करने वाली शед्र्ट कॉप Jeżeli और यह कि आई थी साब काम में लिख сам इसके पर निटान बनाई हो आपर आप पुनी का हो तो सकता है लेकिन तर खुन यहां पर कैसे आए आसर जब खुनी ने लख्षिता और इंदरानी पर गोली चलाई तो लोग शोफे के आजपास बैटे बेते तो खुन वहा होना चाहिए था पुनी यहां पर कैसे है ठीक है लो लेकिन यही हो सकता है कि उनको गोली मानने के बाद खुनी यहां से भाग रहे हो और कोई चीडी पे लडखडा के गिर गया चोट लगी और खुन निकला रहा अंसर यही हो सकता है अंकर्श यह दिवार पे जितने भी बुलेट्स है सब को निकालो और पॉरंसिक लाब बेच दो सर फर तो बैलस्टिक रिपोर्ट से पता चल जाएगा कि लक्षिता और इंडरानी पे यही गोलियां चली थी यहां और उंगलियों के निशान और खुन की जांच से यह भी पता चल जाएगा कि वो खुन विशाल, शौनक और राहूल में से किसका है एक आमखा जितने भी आई बिटने से सब के स्टेट्मेंट लो पर तुशार से साइन करा लो लजित सक्कुबाई के बलवाओ पुष्टाच करोस से सचित विशाल, शौनक और राहूल तीनो की फोटोग्राफ सारे पोली स्टेशन में बेजो सारे मोबाइल वैन और चेकनाके पे बेजो तीनो बच के जाने नहीं चाहिए सक्कुबाई में तुमसे कुछ सवाल पूचुम्राई सब सच सच बताना साम सक्कुबाई के बें जूटने भोलती अच्छी बात आज तुमने लक्षिता मैडम और इंदरानी मैडम के बरताव में कुछ अजीब पाया था? नहीं साम अच्छा, राहुल, शौनक और विशाल इन तीनों का तुम्हारे मैडम के साथ कभी कोई जगडा हुआ था? नहीं साम मैंने कभी कोई जगडा नहीं देखा तुम्हारी दोनों मैडम यही रहती है? नहीं साम सानिवा रहिवर को आराम करने के लिए उफामाउस आ जाते थे और सुम्हार को चले जाते थे साम और कुछ आते तुम्हार? नहीं साम लक्सिता मेडम और इंदरानी मेडम होटल रेड सेंटर में जाने वाले थे हम तुम्हें अच्छी तरह याद है कि वह होटल रेड सेंटरल ही जाने वाले थे? हाँ साम मुझे पक्का याद है यह न मेडम ने खाना मनने के लिए मुझे बना किया था और हाँ साम वो किसी के साथ डिनर करने को जाने वाले थे लेकिन वो गये नहीं गये मुझे कुछ भी नहीं बता है साथ में वाह से भी चली गई है होटल रेड सेंटरल इतने सारे सबूत में लिया अभीजी कुलियों के निशान फिर गोलियां भी इससे खून हुआ है और पिर गवाओं के बयान दी वही तो सर उन तीनों के पास इंदराणी और लक्षिता को मानने का कारण भी था क्योंकि उनने उन तीनों को बेगर किया था यहां तक कि वाच्मन ने भी उन्हें खून करके भागते हुए देखा था और सारूं के सामने भी बताया है उनी की गोलियों से मौत हुए लक्षिता और इंदराणी की सारूं के की रिपोर्ट कभी गलत नहीं होती कभी गलत नहीं होती लेकिन इस के इस की फोरेंसिक जाज उन्होंने ठीक से नहीं किया कितनी सारी बातों को उन्होंने अंदेखा किया कितनी सारी चीजों का तो अभी तक उन्होंने ढंक से टेस्ट भी नहीं किया हाँ साडूंके साब का काम तो एकदम बक्का होता ही है पता नहीं क्यों अचानक उनकी तबियत कैसे खराब हो गए हाँ सर, साडूंके सर जब क्राइम सीन पर आये थे वो तबसे ही परिशान लग रहे थे शायद अपसीम के तपेद खराब हो गई यह तो ब्लड सेंपल कले करने की बादन है तो किसी चीज के ट्राइं के गए इस पेपर में विलो के निशान यह आर वी एस सर, यह देखिए लगता है कोई अलग अलग आप्मियों के उंगलियों के निशान बनाना था है मैंजे सर, यह इस कंदे के लाभा कोई अलगे रहते है नहीं सर, वही रहता है यह इस परिज में यह आर भी यह इस आर वी एस क्या हो सकता है सर, कहीं है आर से रहूल, एस से शानक और वी से विशालत हो नहीं उसलिकिन अंगर ने इन तीनों के फिंगर प्रिंट्स उठाय कहां से हूँ पानी के ग्लास पर से यह पर टेबल के उपर से यह इस पेपर वे कुछ ड्राइंग बनाए गए है और यह ब्लड संपल के बॉटर मिलिये से तो लक्टा हिंदरानी और लक्षिदा के मडव में इस अंगत का हाथ है सर। ते काम करो इस सारे सबूत और यह ब्लड स्नाइट्स इसे डॉक्टर तारिका की बास मेज़ दो हमें इस अंगत को जल से जल ढूनना होगा बहुत-बड़ा हाथ है उसका इस केस में यॉक्टर वाल से पुष्टर है जल जल सकतुना ना जल से जल सकता है भी जल जल को जल सकता है सब आप सच मो जा रहे हैं आता रिखाप मेरा काम खातम हुआ है अरविये परेंचिक लेब केमिकल सेक्षन एविदेंस रूम इन सब की चावी तुम से माला हुआ मैं ने अपनी जरुद के कुछ कागजा अपने साथ ले ले लेकिन सेर आप ये पेपर्स और फाइल्स क्यों लेकर जा रहे हैं आपके अपकी अप्यात खराब है इसलिए अपने छूटी लिये ना अराम करने के लिए या फिर घर पे भी काम करने का इरादा है नहीं नहीं ऐसी बात नहीं थारिका देखो यहां का काम तो तुम सभाल लोगी लेकिन भाई अगर कभी मुझे लएब की आदाई तो इन फाइल्स को देख करके अपना मन बहना लुगा तुम एसे क्यों बात कर रहे हैं आप वापस स्लोट में वाले न थेक होगर हाँ यस जरूर है अधिवे नेरी चिंता छोड़ो यहां मन लगा के काम करना तेखो अब तुमारे जिम्यदारी ज्यादा बढ़ गए है अब सर अब हमें चलना जाहिए आपके खाने का भी वक्त हो रहा है और फिर आपको ड़ाई भी तो दे हो के तारिका तारिका सर अपना ख्याल रखिएगा और जल्दी से ठीको कर वापिस आई है और जल्दी से ठीको कर वापिस आई है और यू टेक केर अफ यूरसल्फ हम चलिए अंगत के कम्रे से मिले सबोतों के जाच शुरूप करने पड़ी दिए झाल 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 हलो, दिनल आप जी मुझे जान्च करवानी है हाँ, स्लाइड और रेफ्रेंस फाइल दोनों भी रहती है दोक्र सालूं के, अच्छली सालूं के साथ छुट्टी पर है और उनके जगे जो नए हैर अफ देपार्टमें आने वाले हैं उन्हें जॉइन करने में थोड़ा थाइम है लेकिन मैं इस केस में बिल्कुल देले नहीं कर सकती हूँ इसलिए प्लीज आप रिपोर्ट जल्द से जल्द रेडी कर दीजे ओ, थैंक्यू वेरी मुच्छ प्लीज वेरी मैं जॉच्छ ओ, कौन? ये कैसे हो सफ़ता हलो? कि आपको पूरा यहतीन है कि वो खूलो नहीं का यह नगाने डॉक्टर तारिका को आप क्या पता चला है जब उनका फोन आया था तो काफी परिशान नग रहे थी को यह तो बड़ी बात हो गया भीजी थे मुझे लगता है लक्षिता और हिंदानी के मड़के इसको रियोपन करना चाहिए और नए सिरे से तखीकात करने चाहिए हमारा शक्सा ही निकला कि फिंगर्प्रिंट और डियन रपोर्ट कि यह क्या है अंगत के कमरे से जो खून बाल और फिंगर्प्रिंट्स मेले थे वो शौनक विशाल और वाल से मैं हो ओक जो है कि मैं कि वहां के शौनक विशाल हूं के कुन और फिंगर्प्रिंट्स हमें कृम्सीन पर में एक प्रक्राम भी अवी अगर विशाल शौनक राकूल ने उनके पंवेल वाले फामावस में मारा है तो फिर उनके बाल खून पिंगर्प्रिंट्स होटल रेट सेंट्रल की सिसी टाफ्रों में कैसे आगाए। सर, राहूल, विशाल और मैं, हम तीनों हमारे गहर कानुनी साओधे के लिए होटल रेट सेंट्रल जाय करते थे। लेकिन सर मैं कसम खागे कहता हूं कि हम तीनों अंगत से कभी नहीं मिले। भूसकता है कि आते जाते देख लिया हो, लेकिन सर मेरी से कभी कोई बातशीत नहीं हुई सर हो सकता है तुम्हारे साथी विशाल और राहूल अंगत को जानते हो नहीं सर मैं दावे की साथ कह सकता हूँ कि राहूल और विशाल भी अंगत की लिए अजनभी है शॉनक.. अ यिस चोटी सी बॉटल में हमें तुमारा खुन मिला था मेरा खुन? यह भी अंगत के होटल के कमरे से मिला था हमे तुमारा यह खुन वहाँ अंगत के कमरे में कैसी आया ? मुझे немहीं पता सर क्या पिष्ले आठ तास दिन में तुम्हें कोई चोट लगी थी? जिसके कारण ना बहुत जादा खुण भाओ? नहीं सर, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ तुभी तुम्हारा ही खुण इस बोटल में कैसे आया? है? सर, कुछ दिन पहले जुचेक एलर्जी अटक आया था उसका ब्लड टेस्ट कराने के लिए में हॉस्पिटल गया था तो हो सकता है कि… कौन सा हॉस्पिटल? सर, पेरडाइस हेल्थ केर हॉस्पिटल पेरडाइस हेल्थ केर हॉस्पिटल हाँ, हाँ, सर उस पैथलोजस्ट का नाम पता है तुम्हें? जिसने तुम्हारा खून लिया था? सर, नाम तो नहीं पता लेकिन सर, वो दिखने में थोड़ी सी सावली थी बाल उसके घुम्राले थे सर, वो हॉस्पिटल की जुनियर पैथलोजस्ट थी, सर सर, मुझे तो लगता है कि शौनक और उसके साथियों नहीं लक्षिता और इंदरानी का खून किया है और यह सब ड्रामा कर रहा है, नाटक कर रहा है यह से लिए जाओ, जाओ सर लोटो सर, अले सर, जब से यह केस रिओपन होगा है, तब से और उलस्ता जा रहा है पहले किसी ने मेरी गाड़ी में उस चॉकलेट के पेपर पे होटिल रेट सेंटर लिखा और उसी होटिल के कमरे से यह अंगत गाव हो गया और उसके कमरे में से इन तीनों के बाल, फिंगर प्रिंट्स और खून मिले और सर, आँ सर, और क्या सर, समझ में ने आरा कैसे कहूं, आपको मेरी बात का यकीन होगा या नहीं यकीन करूंगा या नहीं साफ साफ बताओ दया सर, वो डॉक्टर तारिका को डॉक्टर सालूं के बरताओ पे कुछ परिशानी है सर, उसे लगता है के पोस्मार्टम और फॉरंसे चार्ज के दारान वो कुछ परिशान से थे और उन्होंने इस सारे टेस्ट जलबाजे में किये थे तुम सालूं के पर शक कर रहे हो दे हैं सर, कुछ बात तो जरूर है साफ साफ बताओ दया, बताओ बात क्या है सर, मुझे लगता है के सिहत का तो सिर्भाना है क्या मतलब? सर, मतलब डॉक्टर सालूं के का लाब में ना आने की असली वज़ा कहिए लक्षिता और इंदानी के डबल मर्डर केस तो नहीं है अगर ये बात है दया तो सालूं किसे मिलना पड़ेगा काना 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 का रहा हुँ ना देखने लिए लग दो बात में फाल आप अप्रकिये ना देखती हुँ क्या अभ्र को सर आप आईये ना प्लीस प्रजिमत धयार में आप सब लोग यहाँ तू इतना चॉंक क्यों यह हमें देख कर आप सब लोग यहाँ मेरे घर के इस वक्त किसलिया है हम यह पूछ नहीं है कि अपकी तभीद कैसी है वैसे वह यह फोन करके आना चाहते थे पर आपका फोन कब से स्विच्छ रॉप रहा है हुआ वो बैटरी का प्रावलम होगा सर आपके तभीद कैसी है अब कि मेरी तभीद के बारे में छोड़ों कि आप लोग यह बताओ कि आप लोग यहां पर किस लिया है क्यों अबस कुछ प्रॉब्लम हुई है आसाम के प्रॉब्लम तो हुई है हमारी इंवेस्टीशन और तुमारे फोरिंसीग रिपोर्ट में कुछ गल्ती है सब्सक्राइब कर दो कैसे पैसे तू करते एक इंवेस्टीशन में तुमारे उस्टीशन हो शक्ति नहें करता हूं नहीं पर मेरे सोलह साल की गाप्र शक्तन है तबिदाव नाराज मत हुई हमें अभी तब्यत खराब थी तो शायद गवाथ से आप से कुछ चीज नजरंश तो जो गयो खर्थी तो अपने जानबुच के गलती किये हमें बस इस बात के फिकर है कि किसी बेगुना को सजान हो जाए कि अज़ा नहीं जाने हो जाए नहीं जाने वामीजे बेवकूफ नजरात हो मैं मेरी शकल पर लिखा कि मैं बेवकूफ हूँ कि अज़ा मतलब कि आपका 16 साल के बाद आप लोग मेरी कामलियत पर मेरी इमानदारी पर शक्क कर रहें 16 साल मैंने इमानदारी से काम किया और आप लोग घुमा घुमा कर यह कहना चाहते कि सालूख बेवकूब है इतना गुसा क्यों हो रहा है मैं गुसा इसलिए हो रहा हूँ बस तू यह कहना चाहते हो कि सोला साल के बाद सालों के बेवान है उसने गंती की है वो लाखाबल है अगर अगर ऐसा है तो आप इंपरानी और लक्षिता का फोस्ट मार्टम तुबारा कर वालेजी एड़ सित पस अरे साब लोग साब बातों सुनी है कि यह सालों के सब पोद्ः उन्हें ने एक बार भी नहीं भी मूचा की हमें उनकी रिपोर्ट में उन्सी गलत बात लगती है वही तो वही तो यह बार भी सवी अन्हें पूचा चिह टॉट में गल्ती नोगित है आग भाय साब है यह किसलिप दिखर बतारें आप इस डोर से अंदर चले जाएं जी जी हाँ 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 मेडम, यह आप उस कुर्ची पर बैठ जाएगे, ठीक अपना हाथ दीजिए मुझे पर डर लग रहा है घब रहा है, मत, आपको कुछ नहीं होगा बीची मेरा एक दोस्त है मुझे उसकी ब्लड रिपोर्ट पिक अप करनी है तो मुझे उसकी रिपोर्ट मिलेगी पेइमेंट सिलिप है आपके पास? आप सिलिप तो नहीं लाई हूँ लेकिन उसकी रिपोर्ट बहुत अरजिंट है वो बिमारे तो आ नहीं सकता उसका नम शौनक है चीक है मैं चेक करके आपको बताती है लेकिन मैंने तो किसी शौनक की रिपोर्ट नहीं देखी और अगर होती तो रिकॉर्ड में होती आप यहीं पे रुखिये, मैं देख के बताती हूँ Excuse me, आप एक एक करके आई है यह मेरे साथ है आपके साथ है तो आप यह नहीं कहिए कि भारी इंतजार करें CID किसी का इंतजार नहीं करती CID? रिपोर्ट काँ है जढ़ी जली बता उ मुझे नहीं पता मैं साथ कहरे हूँ हमुझे कुछ भी नहीं फटा किया किया तुम्ने तुमने घग कुछ नहीं पता मुझे कुछ नहीं पृता कुछ नहीं पता? कुछ नहीं पता? मुझे कुछ नहीं पता साथ मुझे कुछ नहीं पता मुझे साथ कह रहे हूं, मुझे कुछ नहीं पता हमें पता है यह रहा वो ब्लड सांपू जब तुमने शौनक का ब्लड टेस्ट किया ही नहीं नाम बताओगी या एक और थपड़ खाना है नहीं, अंगत, अंगत नाम है उसका अंगत? हाँ, वो मेरी कॉलीज का फ्रेंड है उसी दे मुझे यह सब करने के लिए कहा था यह अंगत है यह कहा था? मुझे कुछ नहीं पता मैं सच कह रहे हैं, मुझे कुछ नहीं पता अंगद ने तुम्हे बताया था कि उसे शौना का खून किसलिए चाहिए? नहीं लेकिन मैंने उसे फोन पर बात करते हैं, सुना था वो किसी से कह रहा था कि गाड़ी मोड़ वाली बैकरी के पास ले आओ मैंने दोस्त समझ के उसका काम कर दिया और बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया बाद में मुझे भी शक हुआ कि वो इस खुन का कुछ गलत इस्तिमाल करने वाला है मैं सच कह रहे हैं अंगद ने शौना के खुन का इस्तिमाल तो किया लेकिन क्यों? तरिका राहुल, विशाल और शौना ये तीनों खुनी अंगद को जानते तक नहीं से फिर भी उनके उंलियों के निशान उसके होटिल के कमरे में मिले इसका मतलब है फोरेंसिक इंवेस्टिएचन में कोई न कोई गल्ती हुई है बस दुबारा पोस्मॉटम करना पड़ेगा अब क्या कह रहे एसीपी सर् डॉक्टर सालोंके ने तो पर गुस्मे में दुबारा पोस्मॉटम के बार में कहा था क्योंकि उन्हें लगा कि हम सब उमपर शक कर रहे है शक की वज़े है हमारे पास थारिका शक की वज़े है बस पोस्मॉटम करना पड़ेगा विजिन सर्ब डॉक्टर सालोंके के बेना अब मेरा दुबारा पोस्मॉटम करना सही होगा तुम्हा के लिए नहीं हो तारिका डेली ब्रांच से एक बहुत बड़े फॉरंसिक एक्सपर्ट आरह है जब तक डॉक्टर सालोंके काम पर वापस नहीं या जाते डॉक्टर समीरी है डॉक्ट डिपार्टमेंट के जिम्हेदारी सहमा लेंगे मैं आगी हो सर्थ नहीं है डोड्र समीरी वेल्कमे तो जिंए आर्ड्र समीरी है दॉक्त नहीं है जरीओटो Assistant सब्根म करते हैं जिन के साहरों से शालोंके जिनके साहते हैं ну कब करूगा ईजरा मेरी चुशनसीबी है कर से यहां कुछ धर कुछ दिन काम करूगा थाउड चुटिल कन्फ्यूजड ति मेरी समझ में नहीं आ रहा है का फैसला क्यों किया है यह अपको प।्समार्टम करने पर ही पता चाड़ेगा कि अपने काम आज से ही शुरू करता हूँ प्लीज विकास दुबारा पोस्ट बार्नम करना ज्यादा मुश्किल है ज्यादा वक्त लगता है असमें आंग्यों से नाइस मीरिंग यूर्ण यह दॉक्टर के लिए अज़ अज़ दुख्टर के लिए यह देखिए यह तो एक कमरे का लक्षा है कमरे के बीच ओबीच एक सोफा है लगता है सोफ़े पे दो लोग बैठे है और सामने टीवी देख रहे है डिजाइन से तो वही लिविंग रूम लगता है जहां से हमें इंदरानी और लक्षिता के लाशे मिली थी हाँ, सर जिस वक्त उनकी मौत होई थी उस वक्त कमरे में टीवी चल रहा था सर शोफ़े पे जो दो लोग बैठे मुझे तो लगता है यह इंदरानी और लक्षिता है और लक्षिता के घर के लेविंगरों का नक्षः अंगज कर रहा है तब कही ऐसा तूनी कि यह आँज़ा ते बनागा। सर लक्षिता और इंदरानी इन दोना का खूण 9 से 11 के ढ़ाँ बेच में और यह था अंगध ऋगोटल के कमरे से साथ बज़े निकलिया था वही तो दया इस अंगत को कैसे पता चला साथ बज़े से पहले कि नौ और ग्यारा बज़े के बीच लक्षिता और इंदराइनी टीवी देखने माले और फिर इस कमरे का नक्षा वो भी अंगत के पास कैसे लक्षिता के गर की कमरे का नक्षा कुछ न कुछ तो गड़बर जरूर है दया, कुछ न कुछ तो गड़बर है आप लोगों ने पुलिस बीट को फोन किया था? जी हाँ क्या हुआ यहाँ पे? हम लोग यहाँ से जा रहे थे तो इस कार को इस हालत में देखा तो आपको फोन किया आगे की सीप में एक आदमी है, शायद मर गया है अरे, यह तो वो ही है अरे, आप लिए, यह तो यह तो आपको भी में तने शेपनी है लोगोगोगोगोगोगोगोगोगिषास